तो मगर संक्रांती का फेस्टिवल जल्दी आने वाला है तो हर किसी के घर में बनते है तिल गुड के लड़ू और एक चीज और बनती है ओ हे तिल पटी या तिल की सॉफ्ट चिक्की आपने तिल गुड की वो चिक्की जो क्रंची होती है क्रिस्पी होती है वो तो बहुत बार खाई होगी लेकिन ये सॉफ्ट वाली मूँ में घुलने वाली तिल की जो पट्टी है वो आज हम बनाएंगे तो नमस्ते दोस्तो मैं हुजीमा और स्वागते आपका आप की अपनी दावत में तो तिल पट्टी या सॉफट चिक्की बनाने के लिए मैने यहाँ पर लिया है एक खुटकीि फुल भर्के यहाँ पर सफेतीज है और एक कट़री से थोडा सा ज्यादा मैंने यहाँ पर बेकिंग पाउडर लिया है देख सकते हो आप लो बिल्कुल थोड़ा सा यूज करना है आपको तो बस इन तीन चीज़ों की आपको जरूरत तिल पट्टी बनाने के लिए पड़ेगी तो सबसे पहले तो यहाँ पर मैंने रख दी है गयास के उपर कडाई और कडाई थोड़ी सी गरम होते ही मैं इसमें डाल दोंगी सफेद तिल जोकि हमने पूरी एक कटोरी भर कर यहाँ पर लिये है आप किसी भी कटोरी का या कप का यहाँ पर यूज कर सकते है तो देख लेकिन हम यहाँ पर सिर्फ आज तिल पट्टी ही बनाएंगे तो चार से पांच मिनिट यहाँ पर हो चुके है और तिल बहुत जल्दी से भुन जाते है क्योंकि यह बहुत ज़्यादा हलके होते है तो इसे भुनने में ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता तो तिल बनकर अभुनकर यहाँ पर तैयार है तो इसे निकाल लेते है एक प्लेट में कड़ाई में आपको इसे नहीं रखना है देख लीजिए प्लेट में इसे निकाल लिया है अब इसे पूरी तरह से हम ठंडा कर लेंगे अब यह कड़ाई तो पहले से गरम है तो अब इसी कड़ाई में हम लोग डाल देते है तीन चौताई कप गुड आप चाहें तो यहाँ पर गुड के जगा पर चीनी का भी इस्समाल कर सकते है तो देख लीजिए यहाँ पर मैंने गुड डाल दिया है गुड आप थोड़ा अब इसमें हम लोग डाल देते है बिल्कुल छोटी चममच पानी बिल्कुल भी इस से ज़्यादा पानी आपको इसमें नहीं डालना है देख लीजिए दो चमच पानी डाल कर मैं इसे अच्छी तरह से यहाँपर स्मैश करते हुए गुड को अच्छी तरह से मेल्ट कर बहुत लोग डरते हैं चाष्णी बनाने में लेकिन मैं आपको बहुत ईजी तरीका बताऊंगी चाष्णी बनाने का तब तक चाष्णी जब तक बनती है तब लोग यहां पर एक जो स्टील की प्लेट ली है उसे में थोड़ा सा ही आप घी लगा कर इसकी ग्रीसिंग कर आपके लिए बहुत ही इजी हो जाता है तो दो मिनिट चलाने के बाद यहां पर हमारी जो चाशनी है वो अच्छे से उबल चुकी है अब हम लोग कैसे चेक करेंगे कि यह पट्टी बनानी के लिए तयार हुई है नहीं तो यह बिल्कुल एक सिंपल तरीका आपको मैं यहां बताना चाहूंगी मैंने एक कटोरी में ठंडा नॉर्मल पानी लिया है इसमें हम लोग यहां पर चाशनी के दो से तीन बुन डाल कर देख लेंगे और इस तरह से आपको इसे चेक करना है अगर यह बहुत ज्यादा चिपचिपी है या इसकी एक गोली जैसा बनता है चिप हो जाएगी अब हम लोगों को गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया था अब एक बार और गैस का फ्लेम चला कर इसे हमें दो मिनिट तक और पकाना होगा और फिर बाद में एक बार चेक करना पड़ेगा तो पहली बार तो हमारी चाशनी तैयार नहीं हुई थी बहुत तो इसी टुकड़े जैसा हाथ में हो रहा है तो बिल्कुल यह अभी रेडी है तो इसी टाइम हमें जल्दी से तुरंद इसमें डाल दिनी है चुटकी भर बेकिंग पाउडर एक बार अच्छी से मिक्स करना है फटा फट से आपको एक काम करना होगा और डाल देने है तिन जो हमने भून कर रखे थे पहले से ही इक बार अच्छी तरह से से मिक्स कर लेंगे बहुत ज्यादा गरम है थोड़ा सा साउधानी से कीजेगा अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे पूरी तरह से और इस समय मैंने ग्यास का फ्लेम बिल्कुल बंद कर दिया है नीचे से यहां पर देख सकते हो आप लोग मैंने इसे अच्छी दर से कटोरी की हेल्प से इसे स्प्रेड कर वी दिया था और इसे मैंने निशान भी लगाए हैं कट लगाए है आप जिस भी शेप में इसे कट करना चाहते हैं कर सकते हैं तो अब इसे 10-15 मिनिट लगें के सेट होने के लिए तो 10-15 मिनिट में हमारी जो तिल की पटी है बहुती सॉफ्ट वाली मुह में डालते ही घुल जाती है सच में आप जरूर एक बार इसे ट्राइ कीजिए और अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिए अब यहां पर मैं आपको तोड़ कर दिखाना चाहूंगी अभी पूरी तरह से ठंडी नहीं हुई है लेकिन मुझे ना बहुत ज्यादा जल्दी हुई है मुझसे रहा नहीं जा रहा है इसलिए मैं आपको दिखाना चाहूंगी तो देख लीजी हाथ से तोड़ते ही इसके बिलकुल सॉफ्ट तुक भी कैसी लगी और हां ऐसी नहीं नहीं और बहुत सारी टेस्टी रेसिपीज को और देखने के लिए दावत चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए साथ में जो बेल आकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए थैंक्स फॉर वाचिंग